So welcome back guys, आज हम देखेंगे useCallback hook हम कैसे यूज़ करते हैं और useCallback hook को हम इंडस्ट्रियल स्टैंडर्ड में कैसे यूटिलाइज़ करके अपनी ऐप की परफॉर्मेंस को बेटर करते हैं। ये प्लेलिस्ट आपके पास React hook की एडवांस प्लेलिस्ट है जिसमें आप full on hands on practice के तौर पे आप एक, एक कोड को लेके चल रहे हो। एक पूरा प्रोजेक्ट है जिसमें हम सारी हुक्स को लेके चल रहे हैं। अब देखा जाए तो हमारे पास useCallback hook जो है वो हमें क्या बेनिफिट्स प्रोवाइड करती है और useCallback hook से हम कैसे अपनी ऐप की performance को बेटर करते हैं, वो चीज़ हम आज देखने जा रहे हैं। और इसको इंडस्ट्री में एक ऐसी हुक समझा जाता है जो कि एक वाइटल हुक है हमारे पास React जो प्रोवाइड करती है। हमारे पास इतनी ज़्यादा ये हुक यूज़ होती है ताकि हमारे पास जो एपीआई से डाटा आ रहा होता है, हमारे पास जो बैकएंड से डाटा आता है एपीआई के थ्रू, उसमें डाटा में फ़िल्टरिंग के तौर पे भी ये कॉल बैक हुक बहुत हमारे पास फैसिलिटेट करती है। आज हम ये lecture में हम देखेंगे कि हम useCallback hook को एक माइक्रो सर्विस लेवल पे, एक हायर प्रोजेक्ट लेवल पे, एक हायर इन्वायरमेंट में कैसे यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो हमारे पास यहाँ पे वैल्यू दिखा रहा है, वो एक बेसिकली useState से हमने एक स्टेट बनाई हुई है। उसके साथ साथ हमारे पास दो बटन्स हैं, एक इंक्रीमेंट का बटन है, एक डिक्रीमेंट का बटन है। अब जब भी मैं ये पेज को रीलोड करता हूँ Let सपोज, तो मेरे पास एक इंक्रीमेंट का बटन और डिक्रीमेंट के बटन की रेंडरिंग का जो कंसोल लॉग है वो हमारे पास यहाँ पे प्रिंट आउट हो रहा है। अब यहाँ पे Let सपोज मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इंक्रीमेंट वाले बटन पे, गौर से देखिएगा मैंने इंक्रीमेंट वाले बटन पे क्लिक करने जा रहा हूँ, तो हमारे पास ये क्या हुआ, हमारे पास सिर्फ इनसाइड दी इंक्रीमेंट फंक्शन हमारे पास रन आउट होना चाहिए था। हमारे पास rendering button increment, rendering button decrement क्यों कॉल आउट हुआ? बेसिकली हमारे पास ये जो इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट के बटन हैं ये बेसिकली एक कंपोनेंट है जिसके अंदर हमने बटन को एक जर्नल वे में बनाया हुआ है।
मस्त प्लान है।
प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमारे पास एक दफ़ा जब भी पेज लोड होता है तो हमारे पास React जो है वो हमारे पास सारे कंपोनेंट जो कि इस पेज में अवेलेबल हैं उन्हें रेंडर करता है। अब मैं रेंडर तो कर रहा हूँ, उसके साथ साथ अब ये प्रॉब्लम क्या आ रही है कि हमारे पास जो सब कंपोनेंट्स हैं, Let सपोज हम यहाँ जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास ये एक कंपोनेंट के अंदर ये चीज़ लिखी हुई है। Let सपोज हम देखते हैं ये एक कंपोनेंट के अंदर ये चीज़ लिखी हुई है।
हमारे पास अगर हम एक, हमारे पास एक होल कंपोनेंट है, अब हम उसके अंदर सब कंपोनेंट है, जब हम इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास सब कंपोनेंट फिर से री रेंडर हो रहा है। हालांकि री रेंडरिंग नहीं होनी चाहिए, इसकी वजह से हमारे पास ऐप की परफॉर्मेंस जो है वो डाउनग्रेड चली जाती है। आज हम useCallback hook को यूज़ करके यही प्रॉब्लम को सॉल्व करने की तरफ हम देखेंगे और देखेंगे इंडस्ट्री में एक जर्नल मेथड जो कि useCallback hook को हम यूज़ करके हम प्रोवाइड करते हैं अपनी स्टेट्स को और बाकी पूरी ऐप को, ताकि हमारे पास एक जर्नल व्यू आ जाए और हमारे पास माइक्रो सर्विस लेवल के इन्वायरमेंट में एक ऐप को हम डेवलप कर सकें। तो चलते हैं अपनी कोड की स्क्रीन पे और देखते हैं कि इस प्रॉब्लम को useCallback hook हमें कैसे सॉल्व करने के लिए फैसिलिटेट करता है। तो अब हम वापस आ गए हैं अपने वी एस कोड की स्क्रीन पे, और जिन लोगों को नहीं पता कि हम एक पूरा प्रोजेक्ट लेके चल रहे हैं और ये सारा कोड जो भी अवेलेबल है वो हमारे पास गिटहब पे अवेलेबल होगा। आप काइंडली डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कीजिएगा, गिटहब की रिपो की लिंक आपके पास वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, मैंने जो अभी कोड लिखा हुआ है वो हमारे पास क्या है। हमारे, हमने एक useCallback के नाम से एक कंपोनेंट बनाया हुआ है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
हमारे पास एक React का कंपोनेंट है जिसका नेम ही मैंने useCallback रखा हुआ है।
अच्छा।
स्टेट में हमने एक स्टेट बनाई हुई है काउंट के नाम से, और एक सेट काउंट हमें जो स्टेट का फंक्शन है वो मिलता है। अब इसके साथ साथ हमारे पास यहाँ पे देखा जाए तो हमने एक डिवीजन डिव टैग में एक एच वन को कॉल आउट किया हुआ है। एच वन के अंदर हम इस काउंट की स्टेट को मैनिपुलेट दिखा रहे हैं। अब इसके साथ साथ देखा जाए तो हमारे पास एक बटन है। ये बटन किसी, अ, मटेरियल यूआई या फिर किसी यूआई का कंपोनेंट नहीं है, बल्कि ये मैंने ऊपर एक को-, बाकायदा एक अलग कंपोनेंट बनाया हुआ है।
Ah, a gay guy, run!
आपको एक थ्योरेटिकल, अ, एनालिसिस मिल जाए। अब यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, ये एक ऑन क्लिक जो हमारे पास एक ऑन क्लिक इवेंट होता है और एक ऑन क्लिक जो है हमारे पास यहाँ पे वो एक प्रॉप है जो मैं इस बटन वाले कंपोनेंट को यहाँ पे पास आउट कर रहा हूँ। अब इसके अंदर मैं क्या दे रहा हूँ, इसके अंदर एक फंक्शन दे रहा हूँ जो कि उसका डिज़ायर फंक्शन है। अगर तो इंक्रीमेंट का फंक्शन हो, इंक्रीमेंट का बटन है तो हमारे पास इंक्रीमेंट का फंक्शन रन आउट होगा, और अगर तो डिक्रीमेंट का बटन है तो हमारे पास डिक्रीमेंट का फंक्शन रन आउट होगा। अब यहाँ पे हमने दो फंक्शन बनाए हुए हैं। यहाँ पे देखा जाए तो हमारे पास एक फंक्शन का नाम इंक्रीमेंट है, एक फंक्शन का नाम डिक्रीमेंट है। अब यहाँ पे मैंने कंसोल लॉग किया हुआ है और यहाँ पे देखा, देखा जाए तो हमारे पास inside the increment function log में प्रिंट आउट हुआ था वहाँ पे।
अब यहाँ पे ऐसे ही मैंने यहाँ पे सेट काउंट के नाम से जो हमारे पास फंक्शन प्रोवाइड करता है useState हमारे पास, वो हमने यहाँ पे स्टेट को मैनेज किया हुआ है। हम एक काउंट में प्लस कर रहे हैं जब हमारे पास इंक्रीमेंट का फंक्शन रन हो रहा है, और इसी तरह हमने डिक्रीमेंट का फंक्शन भी बनाया हुआ है जिसकी सेम लॉजिक सेम है, उसके अलावा बस हमारे पास ये माइनस का साइन है। अब ऊपर जाया जाए और क्लिक पे रन होगा और उसके साथ साथ हमारे पास एक चिल्ड्रन दिया गया है, जिन्हें नहीं पता चिल्ड्रन बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास प्रॉप्स अवेलेबल होता है, जो कि हमारे पास अगर तो मैं इस टैग के अंदर Let सपोज ये बटन का जो टैग है, मैंने जो अब अपना कंपोनेंट न्यू बना के यहाँ पे टैग लगाया है, उसके अंदर जो भी मैं पास आउट करूँगा इन क्लोजिंग और ओपनिंग टैग के अंदर, वो हमारे पास चिल्ड्रन में अवेलेबल होगा और वो यहाँ पे प्रिंट आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे सिंपल सी लॉजिक मैंने लगाई हुई है कि अगर तो इंक्रीमेंट हो तो ग्रीन बटन हो और अगर तो डिक्रीमेंट हो तो रेड बटन हो, इसका कोड से कोई लेना देना नहीं है। हमारे पास बेसिक जो चीज़ है जो कि हम फोकस आउट करना चाह रहे हैं वो ये है कि हमारे पास रेंडर बटन चाइल्ड, जो यहाँ पे रेंडर बटन इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट हमारे पास शो आउट हो रहा था ब्राउज़र की स्क्रीन पे, वो हमारे पास बार बार हमारे पास रेंडर हो रहा है जब भी हम यहाँ पे इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट पे क्लिक करते हैं या फिर इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट के बटन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखा जाए कि हमने पिछली वीडियोस में, हम lecture 2 में हमने usememo hook को यूज़ करके एक मेमोराइजेशन वैल्यू ली थी जो कि हमें React प्रोवाइड करता है। अब हमारे पास यहाँ पे useCallback जो है वो हमारे पास एक मेमोराइज फंक्शन देता है और मेमोराइज फंक्शन दे के हमारे पास usememo hook के साथ हम उसको यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे हम कैसे यूटिलाइज़ करते हैं useCallback hook को, ये ज़रा देखने वाली चीज़ है। यहाँ पे हमारे पास जो फंक्शन है, Let सपोज यहाँ पे जो फंक्शन है वो हमारे पास, हम यहाँ पे ये लिखते हैं कि useCallback हम यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं। अब useCallback का जो सिंटैक्स है वो क्या है उसको ज़रा चेकआउट करते हैं सेपरेटली। useCallback हम ऐसे लिखते हैं, उसके साथ हमारे पास पैरेंथेसिस आती है, ब्रैकेट्स आती हैं, उसके साथ एक और हमारे पास ब्रैकेट्स आती है और हमारे पास एक एरो फंक्शन आता है और उसके साथ साथ हमारे पास एक डिपेंडेंसी अरे आती है। ये बिल्कुल वही सिंटैक्स है जो कि usememo hook और useEffect में हम यूज़ करते हैं।
अब इस चीज़ को हम यहाँ पे यूटिलाइज़ कैसे करते हैं ये ज़रा आप देखिएगा। हम यहाँ पे useCallback को ऐसे ही हम यूटिलाइज़ करते हैं। यहाँ पे इसको हम इस बाउंड्रीज़ के अंदर रैप कर देते हैं और उसके साथ साथ हम एक एम्प्टी डिपेंडेंसी अरे दे देते हैं। अब यहाँ पे आप देखें कि useCallback की एक memorized version of the callback that only changes if one of the inputs has changed. अब यहाँ पे ये समझाने का मकसद है कि आपके पास अगर तो वो स्टेट चेंज होगी तो आपके पास ये फंक्शन रेंडर होगा, वरना ये फंक्शन, ये सब कंपोनेंट जो हमारे पास अवेलेबल है, जो यहाँ पे हमारे पास सब कंपोनेंट के अंदर हम ये फंक्शन को पास आउट कर रहे हैं और यहाँ पे वो प्रॉप्स के अंदर आ रहा है और इसके बाद हमारे पास ऑन क्लिक के इवेंट पे वो फंक्शन रन हो रहा है, वो हमारे पास रेंडर तब करवाएगा इस कंपोनेंट को जब हमारे पास उस इस पर्टिकुलर इंक्रीमेंट वाले बटन या फिर पर्टिकुलर डिक्रीमेंट वाले बटन पे क्लिक किया जाएगा। यहाँ पे इसको भी हम useCallback लगाते हैं और अब जाके ब्राउज़र स्क्रीन पे हम चेकआउट करते हैं कि हमारे पास ब्राउज़र स्क्रीन पे डिज़ायर रिज़ल्ट आता है कि नहीं आता। हमारे पास सबसे पहले नॉर्मल है कि एक दफ़ा अगर हमारे पास useCallback का जो अब पेरेंट कंपोनेंट है वो हमारे पास रेंडर होगा तो हमारे पास बटन का सब कंपोनेंट जो उसके अंदर हमने कॉल आउट किया हुआ है वो भी एक दफ़ा रेंडर होगा। अब हम यहाँ पे देखा जाए तो वो रेंडर हुआ है, बिल्कुल सही है, हमने रेंडरिंग सही की है। अब यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास जो डिज़ायर्ड रिज़ल्ट है वो आना चाहिए। ये तो हम देखेंगे हमारे पास फिर से वही चीज़ आ रही है।
रुको जरा, सबर करो।
अच्छी अप्रोच समझी जाती है जो कि हमारे पास अभी वाले जो सिनेरियो है, प्रॉब्लम जो हमारे पास फेस आउट हो रही है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भी हम यही यूज़ करने वाले हैं। अब useCallback के साथ साथ हमारे पास usememo hook जो है वो मस्ट यूज़ करने का हमें बेनिफिट क्या होता है। हमारे पास usememo hook हमारे पास एक मेमोराइज्ड वैल्यू रिटर्न कर देता है और उसके साथ साथ हमारे पास useCallback hook जो है वो हमारे पास एक मेमोराइज्ड फंक्शन रिटर्न कर देता है, जिससे हमारे पास ये पॉपुलेट होता है, ये पता चलता है कि हमारे पास पूरी जो एप्लीकेशन है, जो एंटरप्राइज लेवल की एप्लीकेशन है, वो हमारे पास पूरा सम अप होके एक ऑप्टिमाइज कोड बन चुका है। अब यहाँ पे हमारे पास दो तरीके हैं usememo hook को यहाँ पे यूज़ करने के useCallback hook के साथ। चलें हम हम वी एस कोड की स्क्रीन पे देखते हैं कि हम वो दो तरीके कौन से हैं और सबसे एफिशिएंट तरीका कौन सा है।
जाए तो हमने usememo hook को आ, हमने यूज़ कहाँ करना है? हमने usememo hook को वहाँ पे यूज़ करना है जहाँ पे हमने री रेंडरिंग को स्टॉप करना है। हमारी री रेंडरिंग बेसिकली यहाँ पे हो रही है, तो हमने यहाँ पे किसी ना किसी सिनेरियो में हमने usememo hook को यूज़ करना है। अब यहाँ पे हम एक चीज़ कर सकते हैं कि usememo hook हम यहाँ पे ऐसे यूज़ कर लें, लेकिन हमारे पास जो प्रॉब्लम यहाँ पे फेस होती है वो हमारे पास React ये कहता है कि हमारे पास usememo hook एक बेसिकली हुक है, तो वो कंपोनेंट के अंदर यूज़ हो सकती है, कंपोनेंट के बाहर यूज़ नहीं हो सकती। यहाँ पे हम कंपोनेंट को डिफ़ाइन कर रहे हैं तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे usememo hook हम नहीं यूज़ कर सकते। तो हमारे पास एक बिग बिग और एक एफिशिएंट अप्रोच यहाँ पे क्या आती है वो देखते हैं। यहाँ पे हमें एक React मेमो के नाम से, जो कि हम हमारे पास React मेमो, हमारे पास सिर्फ एक मेमो का कीवर्ड लिखने से ये हमारे पास पूरे कंपोनेंट को मेमोराइज्ड कर देता है और स्किप करता है री रेंडरिंग ऑफ द कंपोनेंट को। अगर तो प्रॉप्स चेंज नहीं होते तो ये री रेंडरिंग को, ये बेसिकली usememo hook ही है बिल्कुल, और ये बिल्कुल वही काम करती है। लेकिन हमारे पास ये वहाँ यूज़ होती है जहाँ पे आपने कंपोनेंट को पूरे कम्प्लीटली कंपोनेंट को आपने एक मेमोराइज्ड कंपोनेंट बनाना है। हमारे पास usememo hook जो यूज़ होती है वो एक फंक्शन को, या फिर हम एक कह सकते हैं कि एक कंपोनेंट के अंदर किसी वैल्यू को मेमोराइज्ड वैल्यू बनाने के लिए यूज़ होता है। लेकिन ये मेमो का कीवर्ड जो है वो बेसिकली वही काम करता है जो हमारे पास usememo hook करती है, और हमारे पास usememo hook का जो काम है वही काम यहाँ पे कंपोनेंट को मेमोराइज करने के लिए यूज़ होता है। अब यहाँ पे हम उसको रैप आउट कर देते हैं, ये ब्रैकेट्स लगाते हैं और इस सारे कंपोनेंट को इस मेमो के अंदर रैप आउट कर देते हैं। अब यहाँ पे चेकआउट करते हैं ब्राउज़र स्क्रीन पे जाके कि हमारे पास जो प्रॉब्लम हमारे पास फेस आउट हो रही थी हम उसे सॉल्व कर पाए हैं कि नहीं कर पाए। रिफ़्रेश कर लेते हैं और अब देखते हैं, ठीक है हमारे पास ये कंपोनेंट एक दफ़ा रेंडर होगा और हो रहा है, वो बिल्कुल सही है। हमारे पास अब हम इंक्रीमेंट पे जब क्लिक करते हैं तो हमारे पास सिर्फ increment inside the increment function हमारे पास रन होगा। हमारे पास रेंडरिंग बटन इंक्रीमेंट और रेंडरिंग बटन डिक्रीमेंट फिर से रन आउट नहीं होगा। ये हमारे पास useCallback का एक इंडस्ट्रियल अप्रोच है जिससे हम useCallback को एक हायर स्टैंडर्ड, एक माइक्रो सर्विस लेवल की वेबसाइट्स पे, ऐप में यूज़ करते हैं।